आयोजन में प्रयोजन को नहीं भूलना चाहिए। भोजन का प्रयोजन एकमात्र शरीर को स्वस्थ रखना है, जिससे धार्मिक क्रियाएँ सुचारू रूप से चलती रहे। जय जिनेंद्र, स्वागत है आपका जैन शुद्धि व्यंजन में। आज हम बनाने जा रहे हैं तोरई की सब्ज़ी। तो देखिए, ये तोरई कहीं जगह इसे गिलकी भी कहते हैं, दो प्रकार की होती है, एक चिकनी होती है और एक थोड़ी जिसमें धारियाँ होती है। तो ये दोनों तरह की ये सब्ज़ी जो है आप इस, इसी तरह से आप बना सकते हैं। ये एक नया तरीका है और इससे सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। जिन लोगों को तोरई या गिलकी की सब्ज़ी पसंद नहीं है, उन्हें भी इस सब्ज़ी का स्वाद बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए, इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। हमें इसके लिए चाहिए पाव भर तुरई, जिसको हमने साफ़ करके रखा है। हम इसे गिलकी कहते हैं। हमने इसके इस लंबे लंबे पीस बना के रखे हैं। मसालों में हमें चाहिए एक चम्मच जीरा, सौंफ, एक चम्मच लाल मिर्ची, दो चम्मच हमें धनिया पाउडर चाहिए और ठंडा सब्जी मसाला एक चम्मच। हमें चाहिए मूंग की दाल और चने की दाल, जिसे हमने दरदरी करके रखी हुई है। और चाहिए थोड़ा सा सेंधा नमक, जो हमारा मर्यादित कूटा हुआ है, थोड़ा सा अमचूर पाउडर या फिर नींबू का रस। और हमें, हमने एक चम्मच बेसन को यहाँ पे उसका पेस्ट बना के रखा है। जिस तरीके से हम पकोड़े बनाते हैं उसमें हमने सारा मसाला डाल दिया है। और तेल में हम इसे छोटे-छोटे से बिल्कुल इस तरीके से पकोड़े बनाएंगे। हम सब्जी फ्राई करेंगे उसके पहले ही जो हमने तेल लिया है थोड़ा सा, उसमें हम इसे छोटे-छोटे से पकोड़े बना लेंगे। और इसी तेल में जब हमारे पकोड़े अच्छे से तल जाएंगे तब इसमें हमने डाली है हमारी चने की दाल और उसके बाद हमने डाली है मूंग की दाल और हरी मिर्ची डाली है। हरी मिर्ची ऑप्शनल है, यदि आ, आपको नहीं पसंद है तो आप नहीं डालें। और उसके बाद जो हमारा धनिया पाउडर और मिर्ची का मसाला है उसको हमने पेस्ट बना के रखा है उस, और उसको भी हमने इसमें डाल दिया है। तो देखिए, जिसमें हमने घोल बनाया था बेसन का, उसमें भी थोड़ा सा पानी डाल के हमने डाल दिया है, तो उससे सब्ज़ी थोड़ी सी अच्छी थिक और अच्छी बनेगी। अब हमने इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक जो हमारा है वो हम इसमें डालेंगे और इसको थोड़ी सी देर पकने देंगे। इसमें हम दो चम्मच नारियल का गिरी जो है उसको पिसी हुई वो डाली है, यानी हम अगर हमारे पास वाइट ग्रेवी अवेलेबल है तो हम वाइट ग्रेवी डाल सकते हैं, या फिर आप सिर्फ नारियल दो चम्मच किसा हुआ डालेंगे तो भी इसका टेस्ट वैसे ही आएगा। गीला नारियल डाला है हमने तो उसका टेस्ट बहुत अच्छे से आता है। तो देखिए, हमने इस तरीके से इसको मिक्स करके और ढक के थोड़ी सी देर हमने भाप में पका लिया है इसको। अब लगभग हमारी जो गिलकी है वो पक चुकी है। तो देखिए, हमारी गिलकी की सब्ज़ी तैयार हो गई है। हमने इसमें करीब एक कप के करीब पानी डाला है और उसी को हमने सीज, सीजने में उतना पानी छूट गया है। कई बार गिलकी की गिलकी बहुत ज़्यादा पानी छोड़ती है, तो आप वो गिलकी के अंदाज़ देख लें, उस हिसाब से ही पानी डालें।
देखिए हमारी सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा लग रहा है। बिना हल्दी के भी हमारी सब्ज़ी बहुत ही सुंदर लग रही है। किसी तरह की इसमें कोई कमी नहीं लग रही है। ये हमारे ही मन का वहम है कि हम हल्दी नहीं डालेंगे, राई राई नहीं डालेंगे, काला नमक, सौंठ इसका प्रयोग नहीं करेंगे तो हमारी सब्ज़ी में टेस्ट कैसा आएगा, बिना टमाटर की ग्रेवी कैसे बनेगी। लेकिन यदि आप चाहें तो बिना उसके भी हमारा जो भोजन है वो बहुत ही टेस्टी और बहुत अच्छा बन जाता है। तो शुद्ध भोजन अवश्य इसी तरीके से बनाना चाहिए और जितना हो सके उतना हिंसा के पाप से बचना चाहिए। देखिए, सब्जियों को कम तेल में बनाने का तरीका ये है कि उसमें आप थोड़ा सा पानी डाल दें और उसे ढककर पकाएँ तो इससे उसके पोषक तत्व भी बने रहते हैं और सब्जियाँ भी अच्छे से बनती हैं। देखिए, हरी सब्जियों में जब हम नींबू का रस डालते हैं तो वो हमारी सब्ज़ी पूरी पक जाने के बाद हम उसमें थोड़ा सा नींबू का रस मिलाकर और बाहर निकाल लेंगे। गरम सब्ज़ी मसाला भी हम बाद में डालेंगे, ठंडा सब्ज़ी मसाला हम पहले डाल सकते हैं तो इससे इसका टेस्ट और खुशबू बनी रहती है। देखिए, भोजन शुद्ध भोजन करना हमारे लिए बहुत आवश्यक है, इसीलिए हम इसमें हल्दी सौंठ का प्रयोग नहीं करते हैं। हल्दी के औषधि गुण हमें काली मिर्ची में प्राप्त हो जाते हैं और सौंठ के औषधि गुण हमें मेथी दाना में मिल जाते हैं, इसीलिए हम अभक्ष्य वस्तुओं को का प्रयोग नहीं करते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारा भक्ष्य भक्ष्य वाला वीडियो अवश्य देखें। देखिए, यह सब्ज़ी हमारी बहुत ही कम तेल में बनी है। इस सब्ज़ी को आप पराठे के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ भी, या ज्वार बाजरे की रोटियों के साथ भी यह सब्ज़ी चटपटी, जायकेदार, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो इस तरह आप अच्छी घर में ही शुद्ध सब्जियां बनाएं और स्वस्थ रहें। जय जिनेंद्र।